नमस्ते, एक बार पुनः आपका स्वागत है पढ़ो GK and current affairs में। आज की यह वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाली है। इस वीडियो में हम लोग नंद वंश को कवर करेंगे। मित्रों, मगध साम्राज्य का यह चौथा भाग है। इसके पूर्व हम लोगों ने हर्यक और शिशुनाग वंश को कवर कर चुके हैं। इस वीडियो में हम लोग नंद वंश को कवर करने वाले हैं। अगले वीडियो में मौर्य वंश को कवर करेंगे, तो बने रहिए हमारे साथ। और यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर ले। और यदि आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो आप हमें कमेंट करें, मैं इसका पीडीएफ का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो चलिए इस वीडियो को आरंभ करते हैं। प्रश्न संख्या एक, महापद्मनंद ने किस वंश की स्थापना की? इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी नंद वंश। महापद्मनंद ने नंद वंश की स्थापना की। नेक्स्ट, यूनानी लेखक ने अग्रमिज किसे कहा है? इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी धनानंद। धनानंद को यूनानी लेखकों ने अग्रमिज कहा है। नेक्स्ट, नंद वंश का सबसे क्रूर शासक कौन था? सही उत्तर है ऑप्शन ए धनानंद। अगला प्रश्न है, सर्वक्षत्रांतक किसे कहा गया है? सो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी महापद्मनंद। महापद्मनंद को सर्वक्षत्रांतक कहा गया है। नेक्स्ट, नंद वंश का अंतिम शासक कौन था? इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी धनानंद। धनानंद जो था नंद वंश का अंतिम शासक था और ये महापद्मनंद का पुत्र था। नेक्स्ट, व्याकरण के आचार्य पाणिनि का नंद वंश से क्या संबंध था? इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी मित्र। आचार्य पाणिनि महापद्मनंद के परम मित्र थे। नेक्स्ट, एक राट की उपाधि किस राजा को प्राप्त है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी महापद्मनंद। नेक्स्ट, नंद वंश के शासक किस जाति से संबंधित थे? सो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी शूद्र। नंद वंश के जो शासक थे वे शूद्र थे और वे नाई जाति से संबंधित थे। अगला प्रश्न है, किस शासक का वास्तविक नाम उग्रसेन था? सो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए महापद्मनंद। महापद्मनंद को उग्रसेन के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट, निम्न में से मगध का कौन सा शासक सिकंदर के समकालीन था? सो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी धनानंद। धनानंद सिकंदर के समकालीन था और सिकंदर 326 ईसा पूर्व में भारत पर आक्रमण किया था। नेक्स्ट, नंद वंश का शासन कब तक था? सो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी 344 ईसा पूर्व से लेकर 322 ईसा पूर्व तक। नेक्स्ट, किस नंद शासक ने कलिंग में नहर का निर्माण करवाया था? सो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी महापद्मनंद। महापद्मनंद ने कलिंग में सिंचाई के लिए नहर का निर्माण करवाया था। नेक्स्ट, महापद्मनंद ने कलिंग पर विजय प्राप्त कर कलिंग से किस मूर्ति को मगध लाया था? सो इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी जिनसेन। जिनसेन की मूर्ति को महापद्मनंद ने कलिंग पर विजय प्राप्त करने के बाद मगध लाया था और इसकी जानकारी खारवेल के हाथी गुफा अभिलेख से मिलती है। चलिए अब हम लोग पिछले प्रश्न का उत्तर जानते हैं। पिछले प्रश्न का उत्तर है प्रश्न संख्या उन्यासी, भारत का राष्ट्रीय पंचांग क्या है? जिसका राइट आंसर है ऑप्शन है शक संवत। शक संवत भारत का राष्ट्रीय पंचांग है। मित्रों, शक संवत पर मैंने एक विस्तार से वीडियो बनाया है, अगर आपने वह वीडियो नहीं देखा है तो उसका लिंक मैं आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। चलिए मित्रों, आज का प्रश्न देख लेते हैं। आज का प्रश्न है प्रश्न संख्या 80, किस अनुसूची में भारत की 22 भाषाओं का उल्लेख किया गया है? अगर आप इसका उत्तर जानते हैं तो इसे कमेंट में लिखिए। ऑप्शन ए पांचवी अनुसूची में, ऑप्शन बी आठवीं अनुसूची में, ऑप्शन सी बारहवीं अनुसूची में या ऑप्शन डी दसवीं अनुसूची में। तो मित्रों, आज की इस वीडियो में हम लोगों ने नंद वंश को कवर कर लिया है। अगले वीडियो में हम लोग मौर्य वंश को देखेंगे। तो आशा करता हूं कि यह वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। यदि वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें, कमेंट करें और अपने मित्रों के बीच इसे साझा करें। तो चलिए फिर मिलेंगे अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत। और कमेंट अवश्य करना कि यह वीडियो आपको कैसा लगा। धन्यवाद।